BHAGAT TECHNO IT SOLUTION में आपका स्वागत है। मैं आदित्य पंडित। आज मैं GeM के आपको कुछ अपडेट्स के बारे में बताऊँगा जो अभी नए अपडेट्स आ रहे हैं। यहाँ पे आपको कुछ नए अपडेट्स दिखने आए मिल रहे होंगे, जैसे कि वार्निंग। देखो एकदम रेड कलर में बोल्ड करके दिया हुआ है। ये आपके कुछ अपडेट्स आए हैं वार्निंग के रिगार्डिंग। वार्निंग ये दे रहा है सेलर टू रिमूव, है ना, सभी जो रिमूव है आपका सेलर का। और बेसिकली ये जो वार्निंग है ये OEM के लिए है। पहले क्या होता था, OEM अपना प्रोडक्ट कैसे भी डाल देते थे। यदि आप एज ए OEM हो तो ये कैटलॉग क्या होता था, वेरीफाई नहीं होता था कोई भी में, जैसे कि एलईडी फ्लोड लाइट या कोई भी आपका Category ऐसा ले लीजिए जिसमें आपको बहुत ही कम रेट में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट देखने को मिल जाएँगे जो अनबिलीवेबल, अनबिलीवेबल प्राइस है, जिसका आप सोच भी नहीं सकते इसमें इस प्रोडक्ट रेट में कोई प्रोडक्ट मिलने वाला है करके, और वो देखेंगे तो OEM है। तो ऐसे कंडीशन में OEM का क्या होता था कि हम लोग यदि नया प्रोडक्ट एज ए रीसेलर हम यदि कोई प्रोडक्ट यहाँ पे डालते हैं तो वो GeM वेरीफाई करता है, और GeM वेरीफाई करने के बाद चेक करता है कि ये प्रोडक्ट प्रॉपर है या नहीं है। पर OEM के केस में ऐसा नहीं होता है। OEM यदि कोई भी प्रोडक्ट डालता है तो वो GeM without any verify direct approve कर दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पे डस्टबिन देखो, आपको थर्टी फाइव रुपीज में मिल रहा है, दो रुपया में भी डस्टबिन है। क्या आपको ये थर्टी फाइव रुपीज में मिलेगा या दो रुपया में मिलेगा? ऐसा नहीं होगा। तो यदि ये प्रोडक्ट अभी एज ए OEM यदि अभी ये डालने वाले हैं और उसके लिए कोई अप्रूवल प्रोसेस नहीं रहेगा तो उन लोगों के लिए अलर्ट है कि आप ऐसा प्रोडक्ट और मत डालिए। यदि आप ऐसा प्रोडक्ट डालते हैं तो आपके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। यदि कोई सेलर ने, यहाँ पे कोई भी सेलर ने इसके अगेंस्ट में कंप्लेन कर दिया आपके ऊपर, तो फिर आपका अकाउंट दो साल के लिए सस्पेंड हो सकता है, सस्पेंशन फॉर टू इयर्स। तो आपका अकाउंट टू इयर्स के लिए सस्पेंड हो सकता है। यदि आप एज ए सेलर हैं और आपको उसके अगेंस्ट में कंप्लेन करना है तो आप कैसे कंप्लेन करेंगे, मैं आपको वो भी बताता हूँ। आफ्टर लॉगिन आप कोई भी OEM या कोई भी सेलर, रीसेलर है, उनके अगेंस्ट में कंप्लेन कर सकते हो। मैं लॉगिन करके आपको, मैंने यही वाला प्रोडक्ट अभी खोल लिया है और आप यहाँ पे देखेंगे तो ये प्रोडक्ट खुल गया है, ट्वेंटी फाइव रुपीज का ही रेट है। अब मुझे इसके अगेंस्ट में कंप्लेन करना है, चाहे ये OEM हो या कोई रीसेलर बेच रहा है, तो रिपोर्ट दिस प्रोडक्ट यहाँ पे आपको दिखता है, तो आप इसके अगेंस्ट में रिपोर्ट कर सकते हो कि ये प्रोडक्ट अनबिलीवेबल प्राइस पे है। किस लिए? Submission of fake documents, fail statement, miss declaration, MRP का यदि कोई प्रॉब्लम है तो, या फिर रिगार्डिंग आपको यहाँ पे बहुत सारे लिस्टिंग दिए हुए हैं।
तो आप ऑफर डिसकंटिन्यू तो नहीं है, है ना, एमआरपी प्राइस पे डाल देते हैं और उसका रीजन और इसका एक एविडेंस प्रूफ मुझे देना पड़ेगा कि ये प्रोडक्ट का प्राइस 120 लीटर आता ही नहीं है इस रेट में। इसके लिए कोई भी कहीं से भी आप अमेजन, फ्लिपकार्ट या कोई भी ऐसे वेबसाइट जहाँ से आपको इसका प्राइस दिख रहा हो, इसका एक फोटो निकालो और यहाँ पे ऐड कर दीजिए और इसको सबमिट कर दीजिए। जैसे आप सबमिट कर देंगे इसके ऊपर एक्शन होगा। इनको टाइम दिया जाएगा ये सेलर को कि आप मुझे अभी आप सबमिट करो आपके तरफ से डॉक्यूमेंट्स कि ये रेट आपको पच्चीस रुपया में आप दे सकते हो, और वो यदि नहीं दे पाया तो इसके अगेंस्ट में कंप्लेन होगा और इनका अकाउंट दो साल के लिए अब सस्पेंड हो सकता है। जैसे कि ये सस्पेंशन पहले सिर्फ सेवन डेज के लिए था और मैक्सिमम ये सिक्सटी डेज के लिए होता था, जो दो महीने के लिए होता था। अब ये बढ़ा के अभी दो साल हो गया। तो ये दोनों के लिए अच्छा है, एज ए सेलर और मतलब रीसेलर के लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि हमें बहुत सारे एल वन के लिए बहुत दिक्कत आता था, जो अभी ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। हम उसके अगेंस्ट में कंप्लेन करेंगे, हाँ थोड़ा टाइम जाएगा पर आप कंप्लेन कर सकते हो। तो ये है पहला अपडेट हमारे तरफ से। दूसरा अपडेट ये है कि रेलवे का जो वेब पोर्टल है वो अभी फिलहाल नहीं चल रहा है। थर्टीन एंड फोर्टीन, ये दो दिन का, थर्टीन एंड फोर्टीन को बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, जैसे कि वर्क ऑर्डर वगैरह रिलीज नहीं होगा। ये सब भी थर्टीन जो आपको वार्निंग में फर्स्ट में यहीं पर ऊपर में आपको टॉप में दिखता हुआ नजर आएगा। जो GeM के रिगार्डिंग नहीं है, पर आईआरईपीएस का ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट के रिगार्डिंग है। तो आईआरईपीएस में आपको थर्टीन एंड फोर्टीन पे ये वेबसाइट प्रॉपर वे से काम नहीं करेगा। तो यदि कोई इंपॉर्टेंट काम कर रहे हो तो थर्टीन एंड फोर्टीन को आप लोग मत कीजिए। तो ऐसे कुछ बेसिक अपडेट GeM पे आए हुए हैं। ऐसे भी और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल पे आप लोग बने रहिए। और यदि आप हमारे पास ट्रेनिंग करना चाहते हैं तो हम लोग इसके रिगार्डिंग ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करते हैं, जहाँ GeM के बारे में प्रॉपर हर छोटे से छोटे टूल्स के बारे में बताया जाता है, प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया जाता है, जो मैक्सिमम लोगों को पता ही नहीं होता। एग्जैक्ट गवर्नमेंट की प्रोसेस क्या होती है, गवर्नमेंट काम कैसे करता है, और GeM में जो डॉक्यूमेंट्स मांगा जाता है वो डॉक्यूमेंट्स है क्या चीज, या फिर कैटलॉग कैसे डालेंगे, या कुछ लूपहोल्स है, वो लूपहोल्स के बारे में हम लोग बताते हैं। तो आप हमारे ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में पूरा कंटेंट प्लस डिटेल्स हमारा मिल जाएगा, आप हमें वहां से कांटेक्ट भी कर सकते हैं। और बाकी डिटेल्स के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए, हम आपको रेगुलर ऐसे अपडेट के बारे में बताते रहेंगे।